जाता है। अब जोनी अंदर दाखिल होता है। ब्लैक हार्ट का एक ही आदमी जो अब बच गया था, वो गोस्ट राइडर को पानी के अंदर करके उसको मारने की कोशिश करता है, लेकिन जब भी जोनी गोस्ट राइडर में बदल जाता है और उल्टा उसी को पानी के अंदर मार देता है। इसके बाद वो ब्लैक हार्ट के पास जाता है, उसको कहता है कि अब तुम रॉक्सी को छेड़ दो, लेकिन ब्लैक हार्ट रॉक्सी को दूर फेंक देता है। जोनी के हाथ में वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो ब्लैक हार्ट के आगे करता है लेकिन उसको पकड़ाता नहीं है और साथ ही वो गोस्ट राइडर बन जाता है। उन दोनों में बहुत फाइट होती है। तभी हमें दिखाया जाता है कि सूरज निकल रहा है और ब्लैक हार्ट इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर गोस्ट राइडर को उठाकर रोशनी वाली जगह पर फेंक देता है और तभी वो जोनी बन जाता है। वो विलेज बहुत ख़तरनाक था क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी सोल्स थी। इसके साथ ही ब्लैक हार्ट वो कॉन्टैक्ट होता है और उसे ऊंचे ऊंचे पड़ने लग जाता है कि यहाँ जितनी भी सोल मौजूद हैं, आओ मेरे अंदर समा जाओ। ये सुनते ही तमाम सोल्स उसके अंदर समा जाती हैं और ब्लैक हार्ट की आंखें बहुत ज़्यादा रेड हो जाती है क्योंकि अब उसके साथ पास बहुत ज़्यादा पावर आ गई थी। रॉक्सी जल्दी से गोस्ट राइडर के पास जाती है और उसे कहती है कि चलो अब हमारे जाने का वक्त हो चुका है, जो इसे चाहिए था वो हमने इसको दे दिया। जोनी उसे कहता है कि नहीं, इस कॉन्ट्रैक्ट को मैंने ही शुरू किया था और अब मैं ही इसको ख़त्म करूँगा। रॉक्सी उससे पूछती कि आखिर तुम ही क्यों? जोनी उसे कहता है क्योंकि मैं एक गोस्ट राइडर हूँ। इसके बाद ब्लैक हार्ट जोनी की तरफ बढ़ता है। जोनी उसे बहुत ज़्यादा फायर मारता है लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो उसे धक्का देता है तो उसके हाथ से गन गिर जाती है। फिर वो अंधेरे में जाने की कोशिश करता है लेकिन ब्लैक हार्ट उसे गले से पकड़ लेता है और कहता है कि अब नहीं, अब तुम्हारी दुनिया की सब की सब सोल्स मेरे अंदर है। लेकिन तभी रॉक्सी वहाँ आती है और उसको शूट करने लगती है, जिसकी वजह से वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और उसके हाथ से जोनी गिर जाता है। रॉक्सी दोबारा से शूट करती है तो यहाँ पर ब्लैक हार्ट की गर्दन अलहदा हो जाती है, लेकिन जाहिर है उसके पास इतनी ज़्यादा पावर थी कि वो अपनी गर्दन दोबारा ले आता है। और रॉक्सी की गन में गोलियां ख़त्म होते थे तो जॉनी फ़ौरन से कहता है कि ये गन मुझे दो और अपना हाथ अंधेरे में ले जाकर फायर करने लगता है क्योंकि उसका हाथ अब आग का बन चुका था। इसके साथ ही ब्लैक हार्ट के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और वो सब के सब सोल्स उसमें से निकलने लगती हैं। लेकिन उसके पास क्योंकि पावर बहुत ज़्यादा थी तो वो दोबारा से अब सब सोल को इकट्ठा करता है और अपनी शक्ल में वापस आना शुरू हो जाता है। लेकिन गोस्ट राइडर अब जानता था कि ब्लैक हार्ट को कैसे मारना है। वो उसके पास जाता है और कहता है कि तुम्हारे अंदर जितनी भी सोल्स हैं, उन्होंने जिस जिस को मारा है उन लोगों के दर्द को तुम महसूस करो। इसके साथ ही वो दर्द महसूस करने लगता है। ब्लैक हार्ट इतनी सारी सोल होने की वजह से ये दर्द बर्दाश्त नहीं कर पाता और यहाँ पर ब्लैक हार्ट का ख़ात्मा हो जाता है। इसके बाद हमें ब्लैक हार्ट का फादर यानी वह बूढ़ा शैतान दिखाई जाता है। वो जोनी के पास आता है और कहता है कि शाबाश, तुमने मेरा काम कर दिया, अब मैं तुम्हें आज़ाद करता हूँ, तुम चाहो तो एक नई ज़िंदगी शुरू कर सकते हो, एक नॉर्मल लाइफ। जोनी कहता है कि नहीं, अब मैं ऐसे ही जीऊँगा और इन पावर्स को, इन एबिलिटीज़ को एबिलिटीज़ को तुम्हारे अगेंस्ट यूज़ करूँगा और जहाँ कहीं भी किसी का कत्ल होगा तो देखना मैं वहाँ ज़रूर मौजूद होऊँगा और मैं तुम्हारे किए की सज़ा तुम्हें दे कर रहूँगा। वो बूढ़ा आदमी कहता है, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। तो गोस्ट राइडर कहता है कि हम डरने वालों में से नहीं। इसके बाद वो अपनी स्टिक ज़ोर से ज़मीन पर मारता है और एक ज़ोरदार चीख मारकर वहाँ से गायब हो जाता है और इसी के साथ ही मूवी का एंड हो जाता है। Thank you for watching.